नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मेरे YouTube channel biology with RD में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं मानव परिसंचरण तंत्र से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। दोस्तों, पिछली भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए परिसंचरण तंत्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लेकर आया हूं। दोस्तों, जितने भी अति महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं उनको एक साथ इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं दोस्तों, तो बने रहना वीडियो के अंत तक। और अभी तक आपने मेरे YouTube channel biology with RD को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि बायोलॉजी से रिलेटेड टॉपिक वाइज प्रश्नोत्तरी आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं स्टार्ट। पहला प्रश्न है, मनुष्य में आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? 150 दिन, 120 दिन, 10 दिन या 100 दिन? दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 120 दिन। ये पूछा गया प्रश्न है दोस्तों, आगे भी पूछा जाएगा, एकदम कॉमन प्रश्न मान सकते हो आप, जिसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। आरबीसी का जीवन काल कितना हो जाएगा? 120 दिन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, किसमें लाल रुधिराणु आरबीसी केंद्रक विहीन होती है? यह भी पूछा गया प्रश्न है दोस्तों और वेरी इंपॉर्टेंट है। पक्षियों में, मछलियों में, मनुष्य में, भेक शिशुओं में, इनमें से किस में केंद्रक विहीन आरबीसी पाई जाती है दोस्तों? तो मनुष्य में आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान में रखना, पूछा गया एग्जाम में। सारे प्रश्न अति महत्वपूर्ण होने वाले हैं दोस्तों, तो बने रहना वीडियो के अंत तक और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर को संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष करने में सहायता करते हैं? प्लेटलेट्स कोशिकाएं, श्वेत रुधिर कोशिकाएं, लाल रुधिर कोशिकाएं या हार्मोन? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डब्ल्यूबीसीज, जो कि श्वेत रुधिर कणिकाएं या श्वेत रुधिर कोशिकाएं होती हैं, जो कि हमें संक्रमण से यानी कि मानव शरीर को संक्रमण के विरुद्ध संघर्ष में सहायता करती है डब्ल्यूबीसी कोशिकाएं। तो दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, कौन सा अंग आरबीसी का कब्रिस्तान कहलाता है जहां वे मैक्रोफेजेस द्वारा नष्ट की जाती है? यह भी पूछा गया प्रश्न है दोस्तों आरबीसी से संबंधित कि आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? लाल अस्थि मज्जा को, वृक्क को, प्लीहा को या आंत्र को? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा प्लीहा को। प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है क्योंकि प्लीहा में मैक्रोफेजेज द्वारा नष्ट की जाती है आरबीसीज को, और लाल अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है दोस्तों। इसे भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, लाल अस्थि मज्जा में, सॉरी दोस्तों, लाल अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण नहीं होता है, अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, स्तनधारियों में लाल रुधिर कोशिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? तिल्ली में, यकृत में, अस्थि मज्जा में या वृक्कों में? तो दोस्तों वही प्रश्न आ गया है कि आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है, और आरबीसी का भक्षण या नष्ट करने की प्रक्रिया होती है तिल्ली यानी प्लीहा में। ओके दोस्तों, इन दोनों को ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, पूछा गया है एग्जाम में और पूछा जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, कार्डियक आउटपुट लगभग होता है 5.3 लीटर प्रति मिनट, 6.3 लीटर प्रति मिनट, 7.3 लीटर प्रति मिनट या 4 लीटर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 5.3 प्रति लीटर, 5.3 लीटर प्रति मिनट कार्डियक आउटपुट। इसे भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, डायरेक्ट पूछा जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य होता है जीवाणुओं को नष्ट करना, लोहे का उपयोग, रक्त अल्पता को रोकना, ऑक्सीजन का परिवहन, यानी कि एनीमिया को रोकना हीमोग्लोबिन का कार्य होता है क्या? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डी, ऑक्सीजन का परिवहन करना हीमोग्लोबिन का प्रमुख कार्य माना जाता है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। श्वेत रुधिराणुओं डब्ल्यूबीसी की संख्या में बढ़ोतरी कहलाती है एनीमिया, पॉलीथीमिया, ल्यूकोपीनिया या ल्यूकोमिया। तो दोस्तों सॉरी ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया डब्ल्यूबीसी की संख्या में बढ़ोतरी कहलाती है दोस्तों। इसे ब्लड कैंसर भी कहा जाता है। इसे भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, पूछा गया एग्जाम में और पूछा जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हृदय पेशियों की विशेष रचना जो हृदय स्पंदन दर को नियंत्रित करने में सहायता करती है, कंडरीय रज्जु, पुरकिंजे तंतु, तंत्रिका रज्जु या कोलेजन तंतु। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा पुरकिंजे तंतु, जो हृदय में पाए जाते हैं और हृदय स्पंदन दर को नियंत्रित करने में सहायता करते हैं पुरकिंजे तंतु। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हृदय का पेसमेकर किसे कहा जाता है? एस ए नोड को, आई एस सेप्टम को, एवी नोड को या एवी सेप्टम को। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एस ए नोड को हृदय का पेसमेकर कहा जाता है। ओके दोस्तों, एस ए नोड को हृदय का पेसमेकर कहा जाता है। हृदय का हृदय किसे कहा जाता है? एस ए नोड को कहा जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज या रुधिर परिसंचरण की खोज किसने की थी? विलियम हार्वे ने, स्टीफन होल्स ने, स्टार्लिंग ने या अरस्तु ने? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा विलियम हार्वे ने रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज की थी। ये भी सीधा पूछा गया है एग्जाम में दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, ध्यान में रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ये सारे प्रश्न आगे आने वाली भर्ती परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न है। मनुष्य के कार्डियक चक्र का समय होता है 0.3 सेकंड, 0.5 सेकंड, 0.8 सेकंड या 0.1 सेकंड। तो दोस्तों 0.8 सेकंड मनुष्य के कार्डियक चक्र का समय होता है। कार्डियक चक्र के समय की बात करें तो 0.8 सेकंड होता है दोस्तों। इसे भी ध्यान रखना, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एक सामान्य वयस्क मनुष्य में रुधिर दाब कितना होता है? 150 प्रति नब्बे एम एम ओ एच जी, एक सौ बीस प्रति अस्सी एम एम ओ एच जी या नब्बे प्रति एक सौ पचास एम एम ओ एच जी, अस्सी प्रति एक सौ बीस एम एम ओ एच जी होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ बीस प्रति अस्सी एम एम ओ एच जी, यानी कि एक सौ बीस संकुचन दाब हो गया जबकि अस्सी अनुशिथिलन दाब हो गया। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, इसे ध्यान में रखना। देखते हैं अलग अलग पूछा जा सकता है, कई बार अनुशिथिलन दाब पूछ लिया जाता है या फिर अनुशिथिलन संकुचन दाब दोनों अलग अलग पूछकर एग्जाम में देखने को मिल सकता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, टी लिम्फोसाइट्स उत्पन्न होती है अस्थि मज्जा में, थाइमस में, यकृत में या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों टी लिम्फोसाइट कहाँ पर उत्पन्न होती है? थाइमस में। ओके दोस्तों, टी फोर थाइमस, ऐसे ध्यान रखना दोस्तों, टी का मीनिंग होता है थाइमस, टी लिम्फोसाइट। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, लाल रुधिर कणिकाओं में हीमोग्लोबिन की प्रतिशतता होती है अड़तालीस प्रतिशत, दस प्रतिशत, चौंतीस प्रतिशत या बीस प्रतिशत। तो दोस्तों आरबीसी में हीमोग्लोबिन की प्रतिशतता होती है चौंतीस प्रतिशत। आरबीसी में हीमोग्लोबिन कितना पाया जाता है? चौंतीस प्रतिशत हीमोग्लोबिन आरबीसी में पाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा सी, चौंतीस प्रतिशत। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, रुधिर स्कंदन के लिए आवश्यक है एन ए प्लस, के प्लस या सी ए प्लस प्लस यानी कि सी ए प्लस टू, बोले तो कैल्शियम प्लस टू या सी एल माइनस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा कैल्शियम प्लस टू, जो कि रुधिर स्कंदन में आवश्यक है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव शरीर के रक्त में से अशुद्धियों को छानकर अलग करता है हृदय, फेफड़े, गुर्दा या आंत। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा किडनी। किडनी के द्वारा रक्त में से अशुद्धियों को छाना जाता है। इसे भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल भी। इसका राइट आंसर होगा किडनी। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है कॉपर, आयरन, कोबाल्ट या निकिल। तो दोस्तों हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है आयरन, एफ ई प्लस टू मौजूद होता है दोस्तों हीमोग्लोबिन में। इसे भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, पूछा जाता है एग्जाम में कौन सा तत्व उपस्थित होता है। तो दोस्तों F E plus two haemoglobin में उपस्थित होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, सर्वग्राही रक्त समूह है ए, बी, ए बी या ओ। तो दोस्तों सर्वग्राही रक्त समूह की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन सी, ए बी सर्वग्राही रक्त समूह होता है, जबकि ओ सर्वदाता होता है, सभी को रक्तदान कर सकता है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, इनमें से रक्तदाब मापी यंत्र कौन सा है? फेदोमीटर, पोटोमीटर, स्पायरोमीटर या स्पिग्नोमेनोमीटर। रक्तदाब मापी यंत्र कौन सा है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्पिग्नोमेनोमीटर। रक्तदाब मापी यंत्र होता है स्पिग्नोमेनोमीटर। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, सन 1940 में रीसस बंदर के रुधिर में किन वैज्ञानिकों ने आर एच एंटीजन की खोज की थी? मॉर्गन तथा उसके सहयोगियों ने, लैंड स्टीनर विनर ने या विलियम हार्वे ने, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आर एच एंटीजन की खोज करने वाले थे लैंड स्टीनर और विनर नामक दो वैज्ञानिक, जिन्होंने 1940 में रीसस बंदर में रुधिर के एक अन्य आर एच एंटीजन की, अन्य रक्त समूह आर एच एंटीजन की खोज की थी, लैंड स्टीनर और विनर ने। इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, पूछा जाएगा एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, किस दोहरी झिल्ली से बनी थैली में हृदय बंद रहता है? पेरिटोनियम, पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों दोहरी झिल्ली जो कि हृदय को चारों ओर से बंद रखती है, उसका नाम है पेरिकार्डियम। राइट आंसर हो जाएगा बी, पेरिकार्डियम। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। शरीर के किस भाग को एक प्रकार का रक्त बैंक कहा जाता है? हृदय को, यकृत को, प्लीहा को, फेफड़े को। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा प्लीहा को। प्लीहा को एक तौर से, एक प्रकार से प्लीहा को रक्त बैंक कहा जाता है शरीर का। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से किस में बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र होता है? कॉकरोच, मछली, मोलस्का या बिच्छू। तो दोस्तों आपको वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, कॉकरोच, बिच्छू ये दोनों आर्थ्रोपोडा संघ के जीव हैं, यानी कि कीट वर्ग के जितने भी जीव होते हैं वो आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि आर्थ्रोपोडा और मोलस्का दोनों में खुला प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, जबकि बंद प्रकार का परिसंचरण तंत्र की बात करें तो इसका राइट आंसर होगा मछली। तो दोस्तों मोलस्का और आर्थ्रोपोडा संघ में खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, कॉकरोच और बिच्छू दोनों आर्थ्रोपोडा संघ के जीव है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। शरीर के निम्नलिखित में से किस अंग को हृदय का पेसमेकर कहा जाता है? परकिंजे तंतु, एवी नोड, एस ए नोड या हिंज के बंडल। तो दोस्तों एस ए नोड को हृदय का पेसमेकर कहा जाता है, जिसे हृदय का हृदय भी कहा जाता है। एस ए नोड को हृदय का पेसमेकर या हृदय का हृदय कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, दोनों रूप में पूछा जा सकता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव रक्त का सामान्य पीएच मान कितना होता है? सात पॉइंट चार, सात पॉइंट दो, सात पॉइंट आठ या छः पॉइंट छः। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सात पॉइंट चार मानव रक्त का सामान्य पीएच मान होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, सेवन पॉइंट फोर मानव रक्त का सामान्य पीएच मान होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। रक्त में कौन सा घटक थक्कारोधी के रूप में कार्य करता है? फाइब्रिनोजन, थ्रोम्बिन, ग्लोबिन या हिपेरिन। तो दोस्तों थक्कारोधी के रूप में कार्य करने वाला होता है हिपेरिन। तो इसका राइट आंसर होगा डी, हिपेरिन थक्कारोधी के रूप में कार्य करता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। पेशीजनक हृदय किसमें मिलता है? तिलचट्टे में, झींगा में, बिच्छू में या घोंगे में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा पेशीजनक हृदय पाया जाता है घोंगे में। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों इसका? घोंगे में पेशीजनक हृदय पाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? केंचुए में, गाय में, तिलचट्टे में या सर्प में? दोस्तों तिलचट्टा या कॉकरोच जो कि आर्थ्रोपोडा संघ का जीव है, उसमें खुले प्रकार का रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। थोड़ी देर पहले हम डिस्कस कर चुके हैं। तो कॉकरोच के संबंध में पूछा गया है प्रश्न, आगे भी पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, बंद परिसंचरण तंत्र का लाभ है, विनिमय अधिक तीव्र गति से होता है, रुधिर का प्रवाह अच्छे ढंग से नियमित होता है, यह अधिक उपापचयी क्रियाओं का वहन करता है, या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों बंद परिसंचरण तंत्र के लाभ ये तीनों हो जाएंगे, तो इसका राइट आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, हृदय के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? हमें गलत कथन का चुनाव करना है दोस्तों। हृदय के संबंध में असत्य कथन का चुनाव करना है दोस्तों, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है दोस्तों। कई बार सत्य और असत्य के चक्कर में हम प्रश्न को गलत करके आ जाते हैं, तो इसे ध्यान से पढ़ना है, प्रश्नों को ध्यान से सोल्व करना है। देखते हैं पहला ऑप्शन है हृदय उत्पत्ति में अंतःस्तरीय होता है, बिल्कुल गलत है दोस्तों। हृदय अंतःस्तरीय नहीं होता है, हृदय मध्य जनस्तरीय होता है, यानी कि हृदय की उत्पत्ति मीजोडर्म से होती है। ये भी सीधा कई बार पूछा जाता है, तो इसे आप ध्यान में रखना, मीजोडर्म से। कहाँ से होती है दोस्तों? मीजो, मीजोडर्म से होती है। मानव हृदय की उत्पत्ति होती है मीजो, मीजोडर्म से। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, ये बहुत बार पूछा गया एग्जाम में डायरेक्ट कि मानव हृदय की उत्पत्ति कौन से जनस्तर से होती है, मीजोडर्म जनस्तर से होती है। अगला ऑप्शन देखते हैं, हृदय दोनों फेफड़ों के मध्य स्थित होता है तथा थोड़ा सा बाईं तरफ झुका रहता है, बिल्कुल सत्य है दोस्तों ये। हृदय दोहरी भित्ति की झिल्ली में थैली से ढका रहता है, ये भी सत्य है दोस्तों, पेरिकार्डियम बोलते हैं जिसे। मानव हृदय में दो आलिंद और दो नीले होते हैं दोस्तों, ये भी सत्य है। मानव चार कोष्ठीय हृदय होता है मानव में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, ऐसे कपाट जो कि निलय से निकलने वाले रुधिर को फुफ्फुसीय धमनी में जाने देते हैं तथा दाएं आलिंद से दाएं निलय में जाने देते हैं। ऑप्शन ए एवी कपाट और अर्धचंद्राकार कपाट, द्विवलन और त्रिवलन कपाट, अर्धचंद्राकार कपाट और त्रिवलन कपाट, या महाधमनी तथा त्रिवलन कपाट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अर्धचंद्राकार कपाट और त्रिवलन कपाट। ओके दोस्तों, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, पुरकिंजे तंतु पाए जाते हैं मस्तिष्क में, किडनी में, लीवर में या हृदय में। तो दोस्तों पुरकिंजे तंतु पाए जाते हैं हृदय में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव की किस रचना में विकृति होने पर कृत्रिम पेसमेकर लगाया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? पहला ऑप्शन है एवी नोड, एस ए नोड, हृदय कपाट या पुरकिंजे तंतु। तो दोस्तों एस ए नोड में विकृति होने के कारण कृत्रिम पेसमेकर लगाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, असत्य सुमेलित को पहचानिए। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है दोस्तों, इसकी पहचान करनी है आपको। पहला है इओसिनोफिल्स एलर्जी अभिक्रिया में, बिल्कुल ये तो सही है दोस्तों। दूसरा है बेसोफिल हिस्टामिन और सेरोटोनिन का स्रावण करता है, ये भी सत्य है दोस्तों। न्यूट्रोफिल बाह्य जीवों को नष्ट करता है, ये भी सत्य है दोस्तों। मोनोसाइट हिपेरिन का स्रावण नहीं करता है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त तीनों सत्य हैं दोस्तों, इनको ध्यान में रखना आपको।
है, है ना। बेसोफिल हिस्टामिन और सेरोटोनिन का स्रावण करती है, न्यूट्रोफिल बाह्य जीवों को नष्ट करती है, जबकि इओसिनोफिल एलर्जी अभिक्रिया में प्रयुक्त होती है। इन तीनों को आप ध्यान में रखना, सुमिलित वाले में पूछा जाता है। ये सारे प्रश्न पूछने की पूरी पूरी संभावना है दोस्तों, ध्यानपूर्वक इन प्रश्नों को देखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, उस कोशिका का नाम बताइए जिसकी संख्या में कमी से रुधिर स्कंदन में विकृति आ जाती है, जिसके कारण शरीर से अधिक रुधिर का स्राव होता है। इरिथ्रोसाइट, ल्यूकोसाइट, न्यूट्रोफिल या थ्रोम्बोसाइट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा थ्रोम्बोसाइट। क्या होगा दोस्तों? डी, थ्रोम्बोसाइट इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, सड़क दुर्घटना में अज्ञात रुधिर वर्ग के मरीज को तुरंत रुधिर आधान की आवश्यकता है, उसका डॉक्टर मित्र उसे रुधिर उपलब्ध कराता है, दाता का रुधिर वर्ग क्या होगा? रुधिर वर्ग ए, रुधिर वर्ग ए बी या रुधिर वर्ग ओ या रुधिर वर्ग बी। तो दोस्तों आपको पता है रुधिर वर्ग ओ सर्वदाता होता है, सभी को रक्त दान कर सकता है, जबकि रुधिर वर्ग ए बी सर्वग्राही होता है, सभी से रक्त को ले सकते हैं, सभी से रक्त ले सकता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, रुधिर के स्कंदन में प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में बदलने वाला आयन कौन सा होता है? M G plus two, F E plus two, C A plus two या जेड एन प्लस टू। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा C A plus two, calcium plus two. देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, कार्डियक आउटपुट का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? हृदय दर, स्ट्रोक आयतन, रुधिर बहाव, ए या बी दोनों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा कार्डियक आउटपुट का निर्धारण किया जाता है हृदय दर और स्ट्रोक आयतन दोनों के द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा ए और बी। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, ऑक्सीजन युक्त रुधिर का स्थानांतरण होता है फुफ्फुस शिरा द्वारा, फुफ्फुस धमनी द्वारा, रीनल शिरा द्वारा, हिपेटिक पोर्टल शिरा द्वारा। तो दोस्तों ऑक्सीजन युक्त रुधिर का स्थानांतरण होता है फुफ्फुस शिरा द्वारा। फुफ्फुस शिरा की बात करें तो ऑक्सीकृत यानी कि शुद्ध रुधिर का परिवहन करता है, जबकि केवल शिरा हो जाए तो इसमें अशुद्ध रुधिर का परिवहन होता है दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव में हिज बंडल नामक संरचना पाई जाती है यकृत में, हृदय में, मस्तिष्क में या किडनी में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा बी, हृदय में हिज बंडल नामक संरचना पाई जाती है। इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, पूछा जाएगा एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, सारे प्रश्न अति महत्वपूर्ण है दोस्तों, ध्यान में रखना, ध्यानपूर्वक इन प्रश्नों को देखना, पूरी पूरी संभावना है आगे एग्जाम में पूछे जाने की। मनुष्य की आरबीसी के बारे में सत्य कथन का चयन करें। यह लगभग 20 से 25 प्रतिशत सी ओ टू का वहन करता है, करती है। यह 99.9% ऑक्सीजन का वहन करती है। यह 80% ऑक्सीजन का स्थानांतरण करती है, जबकि 20% ऑक्सीजन प्लाज्मा में घुलित अवस्था में स्थानांतरित होती है। यह कार्बन डाइऑक्साइड का बिल्कुल भी वहन नहीं करती। दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए, यह लगभग 20 से 25% सी ओ टू का वहन करती है। वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, सीधा कथन वाइज प्रश्नों में पूछा जाता है। केवल हमें सत्य कथन के बारे में पूछा है तो दोस्तों यही है राइट आंसर, बाकी सभी गलत हैं। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, मानव में थ्रोम्बोप्लास्टिन का कब मुक्त होता है? थ्रोम्बोप्लास्टिन कब मुक्त होती है मानव में? उच्च तनाव के समय, चोटग्रस्त स्थान पर क्षतिग्रस्त कोशिकाओं द्वारा, गर्भ रुधिर कोरकता की स्थिति में या एनीमिया के समय। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा चोटग्रस्त स्थान पर क्षतिग्रस्त कोशिकाओं के द्वारा थ्रोम्बोप्लास्टिन का स्रावण किया जाता है, जो कि रक्त का थक्का या रक्त के स्कंदन में सहायक होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नीले की भित्ति, नीले की भित्ति आलिंद की भित्ति की तुलना में अधिक मोटी होती है क्योंकि रुधिर को पंप करता है, यह रुधिर को प्राप्त करता है, यह आलिंद के नीचे उपस्थित होता है, यह रुधिर को संग्रहित करता है। तो दोस्तों नीले की भित्ति आलिंद की भित्ति की तुलना में अधिक मोटी होती है क्योंकि यह रुधिर को पंप करता है। इसका राइट आंसर होगा ए। ओके दोस्तों, रुधिर को पंप करता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एस ए नोड को हृदय का गति प्रेरक कहा जाता है क्योंकि यह एवी नोड द्वारा उत्पन्न संकुचन क्षमता को परिवर्तित कर सकता है, यह आलिंद निलय के बीच आवेग के संचरण में देरी करता है, यह तंत्रिका आवेग प्राप्त करने में उद्दीपित हो जाता है, यह हृदय का लाभात्मक लाभात्मक संकुचन प्रारंभ करता है और इसे बनाए रखता है। तो दोस्तों एस ए नोड को हृदय का गति प्रेरक कहा जाता है क्योंकि यह हृदय का लाभात्मक संकुचन प्रारंभ करता है और उसे बनाए रखता है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। इंपॉर्टेंट कर लेना, पूछा जाएगा दोस्तों एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हिज का बंडल जिसे पेशीय ऊतक कहा जाता है इसके मध्य स्थित होता है। नीले के मध्य, अंतरा आलिंद खांच के मध्य, आलिंद के मध्य या आलिंद नीले पट के मध्य। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा नीले। नीले के मध्य हिज के बंडल नामक संरचना पाई जाती है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एक स्वस्थ मनुष्य में हृदय स्पंदन के समय प्रारूपिक लब डब हृदय ध्वनियां होने का कारण है। त्रिवलन कपाट और द्विवलन कपाट के बंद होने से, एओर्टा से रक्त प्रवाह के कारण, त्रिवलन कपाट और सेमी ल्यूनर कपाट के बंद होने से, सेमी ल्यूनर कपाट के बंद होने से। तो दोस्तों एक स्वस्थ मनुष्य में हृदय स्पंदन के समय प्रारूपिक प्रारूपिक लब डब हृदय ध्वनियां होने का कारण है त्रिवलन कपाट और सेमी ल्यूनर कपाट के बंद होने से। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना, ध्यान में रखना, पूछा जाएगा एग्जाम में। त्रिवलन कपाट और सेमी ल्यूनर कपाट के बंद होने से लब लब डब हृदय ध्वनियां उत्पन्न होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, ईसीजी में नेगेटिव तरंग कौन सी होती है? ईसीजी का मतलब होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो इसमें नेगेटिव तरंग होती है पी, टी, आर या क्यू। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा क्यू। क्यू तरंग ईसीजी में नेगेटिव तरंग होती है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यूनिक प्रश्न है, पूछा जा सकता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
फेफड़ों से निकलने वाले रुधिर में किसकी अधिकता होती है? ऑक्सीजन की, हीमोग्लोबिन की, कार्बन डाइऑक्साइड की या नाइट्रोजन की? तो दोस्तों फेफड़ों से निकलने वाले रुधिर में सामान्य बात है, आपको पता है रुधिर में ऑक्सीजन से यदि निकलने वाला रुधिर है, फेफड़ों से निकलने वाला रुधिर है, तो दोस्तों इसमें ऑक्सीजन की अधिकता होगी। राइट आंसर होगा ए, ऑक्सीजन की अधिकता। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव में सामान्य संकुचन दाब कितना होता है? सत्तर M M of H G, अस्सी एम एम ऑफ एच जी, नब्बे एम एम ऑफ एच जी या एक सौ बीस एम एम ऑफ एच जी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा एक सौ बीस एम एम ऑफ एच जी। मानव में सामान्य संकुचन दाब की बात करें तो एक सौ बीस एम एम ऑफ एच जी होता है, जबकि अस्सी अनुशिथिलन दाब होता है। क्या होता है दोस्तों? अनुशिथिलन दाब की बात करें, अनुशिथिलन, अनुशिथिलन दाब की बात करें अस्सी एम एम ऑफ एच जी, जबकि सामान्य संकुचन दाब की बात करें तो एक सौ बीस एम एम ऑफ एच जी होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। किस अवस्था में इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस रोग गर्भपात कर सकता है? आर एच नेगेटिव पति और आर एच नेगेटिव पत्नी, आर एच नेगेटिव पति और आर एच पॉजिटिव पत्नी, आर एच पॉजिटिव पति और आर एच नेगेटिव पत्नी, आर एच पॉजिटिव पति और आर एच पॉजिटिव पत्नी। तो दोस्तों आर एच पॉजिटिव पति और आर एच नेगेटिव पत्नी इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिसिस रोग उत्पन्न कर सकता है गर्भपात में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एंटीजन है एंटीबॉडी का अवशेष, एंटीबॉडी के विपरीत, एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों एंटीजन होता है एंटीबॉडी के विपरीत। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। रुधिर दाब का नियंत्रण करता है एड्रिनल ग्रंथि, थाइमस ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि या हाइपोथैलेमस। तो दोस्तों एड्रिनल ग्रंथि के द्वारा रुधिर दाब का नियंत्रण किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। रक्त प्लाज्मा में सर्वाधिक होता है रक्त कोशिकाएं, जल, हार्मोन या एंटीबॉडी। तो दोस्तों प्लाज्मा में लगभग नब्बे प्रतिशत, लगभग नब्बे प्रतिशत जल होता है दोस्तों, ध्यान रखना, लगभग नब्बे प्रतिशत जल होता है, बाकी अन्य पदार्थ हो जाते हैं। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। आरबीसी का आकार होता है गोलाकार, अंडाकार, उभयावतल, अनियमिताकार। तो दोस्तों आरबीसी में केंद्रक नहीं होता है और आरबीसी का आकार की बात करें तो आरबीसी का आकार होता है उभयावतल। इसे भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना। आकार के संबंध में कई बार प्रश्न पूछा गया है, आगे पूछे जाने की पूरी संभावना है, तो ध्यान रखना इसे। आरबीसी का आकार होता है उभयावतल। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से किस पदार्थ को लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है? Ammonium chloride, sodium chloride, ferric chloride या मैग्नीशियम क्लोराइड। तो दोस्तों ऑप्शन सी फेरिक क्लोराइड एक ऐसा पदार्थ है जिसे लगाने से रक्त का बहना रुक जाता है, फेरिक क्लोराइड। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
जोंक लगातार अपने शिकार से रक्त प्राप्त करता रहता है और कौन सा है जो उस शिकार में उड़ेलता रहता है? हिपेरिन, हिरुडिन, इंसुलिन या थ्रोम्बोकाइनेज। तो दोस्तों जोंक लगातार अपने शिकार से रक्त प्राप्त करता रहता है और हिरुडिन को उसमें उड़ेलता रहता है। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? हिरुडिन। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। एक वयस्क मनुष्य के लिए हीमोग्लोबिन की कितनी मात्रा प्रति 100 एम एल रुधिर में होती है? 11.5 ग्राम, 12.5 ग्राम, 16.5 ग्राम या 14.5 ग्राम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 12.5 ग्राम। एक वयस्क मनुष्य के लिए हीमोग्लोबिन का कितनी मात्रा 100 एम एल रुधिर में होती है? तो दोस्तों 12.5, ये भी कई बार पूछा गया सीधा एग्जाम में, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ब्लड कैंसर को, ब्लड कैंसर को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकोडर्मा, ल्यूकेमिया, एनीमिया, हीमोफीलिया। तो दोस्तों ब्लड कैंसर को आमतौर पर ल्यूकेमिया के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट कर लेना दोस्तों, ध्यान में रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा हृदय के कार्यों को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है? स्टेथोस्कोप, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इकोकार्डियोग्राम या लिपिड प्रोफाइल। तो दोस्तों हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त बताने वाला होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के द्वारा हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हृदय में कौन सा हृदय की धड़कन को मापता है? सॉरी दोस्तों, इनमें से कौन सा हृदय की धड़कन को मापता है? इकोकार्डियोग्राम, लिपिड प्रोफाइल, स्टेथोस्कोप या echocardiogram. Electrocardiogram, lipid profile, stethoscope या इकोकार्डियोग्राम। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप के द्वारा हृदय की धड़कन को मापा जाता है। ओके दोस्तों, इंपॉर्टेंट कर लेना, ये दोनों पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। खालिस्तान रक्त का वह भाग होता है जिसमें 92% जल और बाकी 8% में प्रोटीन, खनिज, हार्मोन, एंजाइम तथा अन्य पदार्थ होते हैं। रक्त का कौन सा भाग होता है दोस्तों? RBC, RBCWBCPlatelets या प्लाज्मा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लाज्मा। प्लाज्मा में लगभग बानवे प्रतिशत जल होता है, बाकी आठ परसेंट में प्रोटीन, खनिज, हार्मोन, एंजाइम आदि होते हैं। ध्यान रखना दोस्तों, प्लाज्मा। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। प्लाज्मा लगभग रुधिर का पचपन प्रतिशत भाग होता है दोस्तों, जबकि पैंतालीस प्रतिशत प्रतिशत रक्त कोशिकाएं पाई जाती हैं। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
निम्नलिखित में से किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है दोस्तों? आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है पित्ताशय को, किडनी को, प्लीहा को या यकृत को। तो दोस्तों प्लीहा को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव के रक्त प्लाज्मा में पाई जाने वाली ग्लोबुलिन प्रोटीन किस काम आती है? रक्त का थक्का बनाना, शरीर की सुरक्षा क्रियाविधि में, देह तरलों का परासरण संतुलन, रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन। तो दोस्तों रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन हीमोग्लोबिन के द्वारा किया जाता है, जबकि ग्लोबुलिन प्रोटीन काम करती है शरीर की सुरक्षा क्रियाविधि में। शरीर की सुरक्षा क्रियाविधि में ग्लोबुलिन प्रोटीन काम करती है दोस्तों, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। निम्नलिखित में से किस एक में डीएनए नहीं होता है? बालों की जड़ों में, केंद्रक रहित अंडाणु में, परिपक्व आरबीसी में या परिपक्व शुक्राणु में। तो दोस्तों ऑप्शन सी परिपक्व आरबीसी में डीएनए नहीं होता है। इसे भी इंपॉर्टेंट कर लेना, पूछा गया एग्जाम में दोस्तों, पूरी संभावना आगे भी पूछे जाने की। परिपक्व आरबीसी में डीएनए नहीं होता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हिस्टामिन और प्राकृतिक प्रतिस्कंदक हिपेरिन का मोचन कौन सी डब्ल्यूबीसी कोशिकाएं करती है? हिस्टामिन की बात करें तो इओसिनोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों हिस्टामिन और प्राकृतिक प्रतिस्कंदक हिपेरिन का स्रावण बेसोफिल कोशिकाओं द्वारा किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। सर्वाधिक क्रियाशील भक्षाणुक डब्ल्यूबीसी कोशिकाएं कौन सी होती हैं? इओसिनोफिल तथा लसीकाणु, न्यूट्रोफिल तथा एकलाणु, न्यूट्रोफिल तथा इओसिनोफिल या लसीकाणु तथा महाभक्षाणु। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सर्वाधिक क्रियाशील भक्षाणु डब्ल्यूबीसी कोशिकाएं होगी न्यूट्रोफिल और एकलाणु। ध्यान रखना दोस्तों, न्यूट्रोफिल और एकलाणु कोशिकाएं होती हैं सर्वाधिक भक्षाणु प्रकृति की। हृदय की रक्त पंप करने की क्षमता होती है 5.5 लीटर, 3.5 लीटर, 4.5 लीटर या 5.0 लीटर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा 5.5 लीटर। हृदय की रक्त पंप करने की क्षमता होती है 5.5 लीटर। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। रुधिर का थक्का जमने में सहायक होता है RBCWBCPlatelets या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों प्लेटलेट्स कोशिकाएं रुधिर का थक्का जमने में सहायक होती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। सर्वप्रथम पेसमेकर का आविष्कार किसने किया? पेसमेकर का आविष्कार किसने किया दोस्तों? पहला ऑप्शन है Virginia, John Hopes, Christian Barnard या ए डिक्सन ने। तो दोस्तों जॉन हॉप्स ने सर्वप्रथम पेसमेकर का आविष्कार किया था। किसने किया था दोस्तों? जॉन हॉप्स ने पेसमेकर का सर्वप्रथम आविष्कार किया था, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। दुनिया का पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? Norman Shumway, Christian Barnard, Nikolai स्निटसिन और जेम्स हार्डी। तो दोस्तों Christiaan Barnard, option B Christiaan Barnard ने दुनिया का पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण किया था, क्रिस्टियन बर्नार्ड ने। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। दिल का दौरा पड़ना किस कारण होता है? हृदय पर जीवाणु का हमला, हृदय गति का रुक जाना, हृदय की रक्त आपूर्ति में कमी या अज्ञात कारणों से हृदय के कार्य में बाधा आना। तो दोस्तों दिल का दौरा पड़ना कारण मेन रूप से जो कारण होता है मेन रूप से वो होता है हृदय की रक्त आपूर्ति में कमी हो जाती है, उसके कारण हृदय का दौरा पड़ता है, दिल का दौरा पड़ता है दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मनुष्य के शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ऑस्मोसिस, डायलिसिस, हीमोलिसिस या पैरालिसिस? पैरालिसिस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा डायलिसिस। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। मानव कलाई में नाड़ी स्पंदन करती है, हृदय से तेज, हृदय से मंद, हृदय के बराबर या हृदय से स्वतंत्र। तो दोस्तों हृदय के बराबर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हृदय के बराबर मानव कलाई नाड़ी स्पंदन करती है। देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। रक्त में लाल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? प्लाज्मा के कारण, हीमोग्लोबिन के कारण, हीमोसाइनिन के कारण या डब्ल्यूबीसी के कारण। तो दोस्तों रक्त में लाल रंग होता है हीमोग्लोबिन के कारण। ओके दोस्तों, ओके दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना दोस्तों, और अपने मित्रों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बायोलॉजी से रिलेटेड इस महत्वपूर्ण टॉपिक वाइज प्रश्नोत्तरी सभी दोस्तों के साथ पहुंच जाए। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी के साथ। दोस्तों इन प्रश्नों से बाहर आपको कुछ नहीं मिलेगा एग्जाम में देखने को, ये प्रश्न पूरे पूरे पूछे जाने की संभावना है। तो बने रहना बायोलॉजी विद आरडी के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कमेंट करना और ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।